गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मित्रों, आप सभी को नमस्कार। मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है, जिसका नाम है Palm Blog. और आज हम इस वीडियो में बंगाल की वर्तमान मुख्यमंत्री अगले चुनाव के लिए तैयारी कर रही हैं और बीजेपी में एक हमारी राष्ट्रीय पार्टी जो भारतीय जनता पार्टी है, उसके साथ में उसकी कड़ी टक्कर होने वाली है। मेरे कुछ मित्रों की ख्वाहिश थी, आज रविवार का दिन है और सुबह कुछ मित्र मेरे से मिलने आए थे, तो उन्होंने बोला कि अगर आ, मैं ममता बनर्जी की हथेली पे कुछ बना पाऊँ। तो मित्रों, मैंने इंटरनेट पे काफ़ी वीडियो वीडियोस भी देखे, स्टिल करके कोशिश करी। मुझे एक थोड़ा सा दुर्लभ उनका ये फ़ोटो हथेली मिली है, लेकिन वो भी इतना साफ़ स्वच्छ नहीं है। लेकिन फिर भी हम कुछ मोटी मोटी जानकारी का संकलन कर पाएंगे। अगर हम ममता बनर्जी की हथेली को देखते हैं तो मित्रों, सबसे पहले जो नज़र जा रही है मेरी, इनके अंगूठे पे जा रही है। अंगूठा देखिए कितना अच्छा सुंदर है और ऊपर से बिल्कुल नोकदार है। ऐसे व्यक्तियों को शासन प्राप्त होता है। पूरा खेल ही अंगूठे का है। अगर मैं इनकी हथेली ना भी देखूं तो अंगूठा देखकर हम बता सकते हैं कि ये इनको बहुत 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 बड़ा पद मिलेगा और जो इनको मिला हुआ है। ऊपर से देखिए ये नुकीला दिख रहा है बिल्कुल। अब एक चीज़ मैं विशेष रूप से बोलता हूँ, जब हम अपनी हथेली की तरफ अंगूठे को बंद करते हैं या जब हम अंगूठे को अंदर की तरफ बंद करते हैं तो हमारे अंगूठा करीब करीब यहाँ पे आके बंद होता है हथेली में। यहाँ पे भी होता है, जिनका छोटा होता है वो उनका ये गुरु पर्वत की जो बेस लाइन है, ये गुरु का पर्वत है और ये इसकी बेस लाइन है, तो ये बेस लाइन से थोड़ा सा ऊपर आता है। हम लोगों का जो नॉर्मल एक अंगूठा होता है उसकी लेंथ ऐसी हो सकती है। अत्यधिक छोटा अंगूठा जो होता है वो गुरु पर्वत की बेस लाइन के नीचे आके बंद होता है। अब देखिए, अगर यहाँ पे अगर ममता बनर्जी अपनी अपने अंगूठे को बंद करेंगी तो आप देखिए कहाँ पे आके बंद होगा। ये ऑलमोस्ट लगभग इस लाइन के बीच वाले पोरवे से ऊपर जा रहा है। कितना बड़ा अंगूठा है मित्रों, ये अंगूठा देखकर ही हम पता लगा सकते हैं कि व्यक्ति कितना पहुंचा हुआ है। यदि अंगूठा बंद करते समय वो जितना ऊंचा यहाँ से होता जाएगा उतना श्रेष्ठ होता जाएगा अंगूठा। गुरु पर्वत की बेस लाइन से जितना अंगूठा जब आप बंद करेंगे, एक एक नया चित्र मैं ले लेता हूँ, उससे आपको और बेटर समझ में आएगा। जिस प्रकार अगर ये ममता बनर्जी अपने अंगूठे को बंद करती हैं तो इनका अंगूठा मैं ऊपर, ये इनके लगभग प्रथम उंगली के, जो गुरु की उंगली है उसके प्रथम, उसके द्वितीय पोरवे तक पहुंच रहा है। तो आप स्वयं अंदाज़ा लगा लीजिए।
जबकि एक सामान्य आदमी का यहाँ कहीं होता है। यहाँ से जैसी जैसी हाइट पे वो बंद होगा अंगूठा, वैसे वैसे व्यक्ति को श्रेष्ठ पद की ओर व्यक्ति बढ़ता जाता है। तो ये अच्छी क्वालिटी है। दूसरा जो मुझे कैरेक्टरिस्टिक इनके अंदर जो सबसे अच्छी प्रॉपर्टी मुझे इनके अंगूठे में दिख रही है मित्रों, ये सब चीज़ें जो हमारे समुद्र समुद्र शास्त्र है, हस्तरेखा शास्त्र है, ये सब हमारे देश के नवयुवकों को सीखना चाहिए। क्योंकि हमको विश्व में भारतीयों को क्यों इंटेलिजेंट बोला जाता है? क्योंकि भारतीय किसी भी चीज़ को, जिसका हम कहते हैं ऑब्जर्वेंस, किसी चीज़ को देखना, समझना, उसका मूल्यांकन करना, ये बहुत अच्छा करते हैं। तो इसलिए इस विद्या को सीखना चाहिए मित्रों। अब देखिए इनके अंगूठे पे यहाँ ये नीचे वाला जो भाग है, जो इनका रीजनिंग वाला पार्ट है, और ये इनकी इच्छा शक्ति वाला पार्ट है, ये तो बहुत सॉलिड है। अभी तो ये प्राइम मिनिस्टर तक बनना चाहती है, ये देखिए। हाँ मित्रों, मैं एक चीज़ बताऊँ, देखिए ऊपर वाला ये ये बहुत लंबा है, तो इच्छा शक्ति इनकी बड़ी प्रबल है, इच्छा शक्ति बहुत प्रबल है। अब इच्छा शक्ति कितनी प्रबल है, पिछले जब चुनाव <clears throat> माफ़ कीजिए, पिछला जब चुनाव हो रहा था लोकसभा का, उस समय भारत में जो विपक्ष की तरफ से जो था, उभर कर जो नेता आया था प्रधानमंत्री बनने के लिए, उस तरफ से जो प्रोजेक्ट होना था, वो और भी लोग थे दूसरी पार्टी के, लेकिन ममता बनर्जी ने बोला कि नहीं, सबसे पहले मैं बनूंगी। तो इनके आगे आ जाने से वो विपक्ष जो है वो खंडित हो गया था। अब ये ये वाला जो इनका रीजनिंग वाला जो पार्ट मैं बता रहा हूँ, नीचे वाला, ये बहुत मांसाल है, बहुत हैवी है, मजबूत मोटा अंगूठा है नीचे से, देखिए कितना मांसाल है, ऊपर से एकदम बिल्कुल छुरी जैसा तेज है और नीचे से मोटा है। तो जब ऐसा मोटा अंगूठा आ, आ, मोटा अंगूठा होता है तो व्यक्ति अपने अधिकार के लिए लड़ना भी जानता है और छीनना भी जानता है। ज़रूरत पड़े अगर तो वो अपने लिए लड़ता है, लेकिन आखिरी में वो उसको जीत निश्चित होती है, वो जीतता है, चाहे फिर वो उसे छीनना भी पड़े। तो ये इनका अंगूठा बहुत बहुत जादुई अंगूठा है, इसलिए बंगाल जैसे राज्य की मुख्यमंत्री बनी है। उंगली की लंबाई इनकी बहुत अच्छी है। अब जो मैं ख़ास, जो मुझे देखिए ज़्यादा तो मुझे नहीं दिख पा रहा है, और जो भी एक काम चलाऊ फ़ोटो मिला है, लेकिन कुछ ज़रूरी चीज़ें हम देख पाएंगे। केतु की तरफ से निकली हुई लक लाइन है जो बहुत शानदार है, और केतु की तरफ से अगर निकलती है लक लाइन तो वो नए नए आयाम देती है, नई नई चीज़ें देती है, नायाब चीज़ों को देती है। और कुछ चीज़ें ऐसी व्यक्ति के पास होती है जैसे जादुई पर्सनालिटी, व्यक्तित्व, तो सबसे पहले वो व्यक्तित्व देती है। अब देखिए, यहाँ से इनकी लक लाइन चली है। अभी वर्तमान स्थिति में ये फ़ोटो लगभग एक महीने पुराना है और यहाँ तक आई है और उसके बाद में यहाँ पे यव आ गया। देखिए, एक लाइन ब्रेक हो गई है यहाँ पे यहाँ पे यव आ गया और यहीं पे थोड़ा सा अगर आप देखेंगे, यहीं पे एक राहु रेखा ने वर्तमान में काट दिया है। अब ये यहाँ पे यव बनना, यहाँ पे राहु रेखा से कट जाना और ये जो केतु का, केतु की लाइन है, केतु पर्वत से निकली हुई लक लाइन है जो शनि पर्वत तक नहीं पहुँच पा रही है यहाँ तक, तो इनका लक जो है बिल्कुल ब्रेक हो गया है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि ये लाइन पे यव आया है और ये लाइन मोटी होके देखिए नीचे से कितनी मोटी हो गई है। अगर हम नीचे से देखेंगे तो ये बिल्कुल हमको मोटी दिखेगी। ये देखिए नीचे से मोटी हो गई है। तो इस तरफ से अगर मोटी हो जाती है लक लाइन तो लक ख़राब हो गया, यहाँ पे यव पड़ गया है। यहाँ पे ये स्पष्ट नज़र आ रहा है कि केतु की लाइन एक, एक राहु की लाइन ने काट दी है और ये लाइन अब शनि पर्वत तक नहीं पहुँच पा रही, तो लक में तो बहुत ज़्यादा डैमेज है, बहुत ज़्यादा डैमेज वर्तमान में दिख रहा है। अब एक जो मैं इंसिडेंस इसको जोड़ जोड़ के बताऊं, इनके साथ के राजनीति में जो इनके दाएं बाएं थे वो सब दल बदल के चले गए, इनका साथ छुड़ गए। ये होता है दुर्भाग्य जो इनके पीछे लग चुका है। और लाइन कहाँ पे जाके टूटी है कि राहु के पर्वत पे। अब एक दूसरी पिक्चर में मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए ये है राहु का पर्वत, ये है राहु का पर्वत इनका जो खास राजनीति इनको देगा। सूर्य को मैं इतना अच्छा नहीं देख पा रहा हूँ, लेकिन फिर भी मुझे सूर्य पे एक एक ट्रायंगल ज़रूर देख पा, एक स्क्वायर में ज़रूर देख पा रहा हूँ। पूरा क्लियर नहीं है पिक्चर। तो सूर्य इनका बहुत ज़बरदस्त है और इनकी उंगली की उंगली की बिल्कुल सीधी है, बिल्कुल सीधी। नीचे से देखिए कितनी मजबूत है और ऊपर से एक मोमबत्ती जैसे आकार ली हुई है। तो इनको ये भी सूर्य भी बहुत है देते हैं, लेकिन सबसे बड़े राजनीति के जो कारक होते हैं वो होते हैं राहु। तो आज आज हम इनके राहु को भी देखते हैं। तो ये है इनका राहु, राहु का क्षेत्र। और आप देख लीजिए यहाँ कितना डिस्टर्बेंस दिख रहा है। यहाँ से ये इनकी लाइन है, ये यहाँ से इनकी लाइफ लाइन निकल रही है, यहाँ से इनकी लक लाइन निकल रही है और माइंड लाइन भी देखिए यहाँ से इसको टच होते हुए। और इनकी अभी उम्र है 63, तो करीब यहाँ पे आती है 63, 66 इनकी उम्र है, छियासठ वर्ष। और अगर यहाँ से अगर तो देखिए यहाँ पे आके माइंड लाइन पूरी ख़त्म हो गई है। यहाँ पे आके बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिस्टर्बेंस है, बहुत ज़्यादा डिप्रेशन हो गया है। और माइंड लाइन के आसपास ये पूरा यहाँ पे पूरा स्पष्ट नज़र तो नहीं आ रहा है कि क्या है, लेकिन वो पूरा अंदर का ये देखिए छाले जैसे पड़ गए हैं, ये छाल उभर कर आ गई है। तो ये राहु इनके बहुत प्रबल नकारात्मक हो गए हैं। अब ये चुनाव हरवाएंगे और इनका अपमान भी करवाएंगे। पहले चुनाव जितवाया था और जितना सम्मान ये लोग चाहते थे कि पाएंगे, उससे ज़्यादा सम्मान इनको मिला। देखिए, आज हम जीवन अध्यात्म और ज्योतिष पे भी दो बातें कर लें तो जब राहु किसी को इतना बड़ा व्यक्ति को दे देते हैं तो व्यक्ति को एक सेकंड सोच के रुक कर ये सोच लेना चाहिए कि मेरे को ही इतना क्यों मिल रहा है या मेरे में ही इतना अच्छा क्या है। तो वो अकस्मात जब देते हैं तो राहु देते हैं। जातक जातिका का ये कर्तव्य है कि राहु भगवान को धन्यवाद देना चाहिए, उनका मंत्र पढ़ना चाहिए, नहीं तो फिर उल्टा हो जाता है। और आज इनकी हथेली में यही उल्टा काम दिख रहा है, पूरा डैमेज हो गया है राहु का पर्वत, डैमेज अवस्था में है। और माइंड लाइन के पास में इधर बहुत ज़्यादा डिप्रेशन, माइंड लाइन तो यहाँ तक चली है लेकिन ये सब पूरा मोटी हो गई है। और अगर मैं यहाँ पे 66 के आसपास का प्रोजेक्शन देखते ही 63 हो गया, ये 66 हो गया, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट इनकी माइंड लाइन तो उतना अच्छा नहीं परफॉर्म कर पा रही है। लक इनका डैमेज हो गया है, हार्ट लाइन मोटी हो गई है, तो इनको बहुत ख्याल रखना पड़ेगा अपने स्वास्थ्य का भी। इनकी अगर 66 यहाँ पे है तो देखिए यहाँ पे एक डॉट है, करीब ये पड़ेगा 57, 56 के आसपास, यहाँ पे 63 होता है और यहाँ पे 66। तो इनको हेल्थ इश्यूज़ भी अभी हैं, बहुत सारे हेल्थ इश्यूज़ हैं, यहाँ डिप्रेशन है, इनको अपने हेल्थ का भी ख्याल रखना चाहिए। हार जीत तो लगी रहती है, लेकिन साथ में हमको अपनी जो स्वास्थ्य है, क्योंकि स्वास्थ्य जो है सबसे प्रथम सुख माना गया है, तो मेरी ये अपेक्षा रहेगी कि ये सब इतना इनके बेहतर भविष्य के लिए मैं कामना करता हूँ, लेकिन इनका चुनाव हारना लगभग पक्का है, क्योंकि राहु बिल्कुल नकारात्मक होकर बैठे हैं और जो लक लाइन है वो यहाँ पे आके कट गई है, यव पड़ गया है। बीच हथेली में यव का पड़ना दुर्भाग्य का जन्म देता है। सबूत के लिए या गवाही के लिए मैं ये बता सकता हूँ कि इनके दाएं बाएं जो हैं वो इनका साथ छोड़कर जा चुके हैं। दुर्भाग्य चालू हो गया है। राहु का परिवर्तन काल चल रहा है, राहु का परिवर्तन काल चल रहा है, तो इनका चुनाव हारना लगभग निश्चित है, साथ में अपमान भी होगा। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मित्रों, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट भी करिए और पसंद आए तो डिसलाइक करिए। बने रहिए।